बच्चों आज हम लोग वाटी का पार्ट फाइब हम कुछ सीखे पढ़ेंगे इस कविता को गोपाल कृष्ण कॉल ने लिखा है सबसे पहले हम कविता का अधियन करते हैं देश हमें देता है सब कुछ हम भी कुछ तो कुछ देना सीखें सूरज हमें रोशनी देता हम हवा नया जीवन देती हैं भूख मिटाने को हम सब की धर्ती पर होती खेती हैं औरों का भी हीत हो जिसमें हम ऐसा कुछ करना सीखें पथिकों को जलती दुपहर में पेर सदा देते हैं चाया खुस्बु भरे फूल देते हैं हमको नौ फूलों की माला त्यागी तरुओं की जीवन से हम भी तो कुछ जीना सीखें जो अनपढ हैं उसे पढ़ाएं जो चूप हैं उसकी वानी दे जो पिछड़ा हैं उसे बढ़ाएं प्यासी मिट्टी को पानी दे हम मेहनत के दीप जला कर नया उजाला करना सीखें यहाँ पर पार्ट में बतलाया गया है कि प्रकृती जो है हमें बहुत कुछ देती है और प्रकृती से प्रेना लेकर हमें अपना जीवन को परुकार में लगाना चाहिए देश हमें देता है सब कुछ हम भी तो कुछ देना सिखें यह जो कवीता है एक देश भक्ती कवीता है कहने का तात्परिया है कि हमारा देश जो भारत है जो हम सब का बहुत ही प्यारा है और इस देश ने हमें रहने के लिए घर खाने के लिए आनाज यानि कि जीवन यापन करने के लिए बहुत कुछ दिया है और सूरज हमें रोशनी देता है हवा नया जीवन देती है भूख मिटाने को हम सब की धरतीपत होती खेती है यहां कहने का तात्परिया है कि सूरज जो हमें नया रोशनी मतलब प्रकाश देती है और मात्री भूमी जो है हमारी भारत माता हमें सब कुछ देती है और हमें मात्री भूमी की सेवा करनी चाहिए यानि कि दूसरों की सेवा करना है सूरज जो है पुरग जिसा में उपता है और हवा नया जीवन देती है हवा जो है हमें नया जीवन देती है मतलब हवा के द्वारा हम सांस लेते है सांस के द्वारा वायू जो है हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता है और हम जीवित होते हैं यदि हवा नहीं रहेगा यदि हम सांस नहीं ले पाएंगे और नहीं हम जीवित रह पाएंगे इसलिए कहा गया है कि हवा हमें नया जीवन देता है भूख मिटाने को हम सबकी धर्ती पर होती है खेती हमें जब भूख लगती है तो हम अन ग्रहन करते हैं तो अन कहां से आता है अन हमारे धर्ती मा के गोद से मिलती है और धर्ती मा के गोद में खेती की जाती है वहाँ पर देखिए यहाँ पर किशान तो ने अनाज की सुरक्षा के लिए यहाँ पर एक खुतलब बना करके रखा गया है जो भी भीन प्रकार की अनाज उप जाय जाते हैं गेहू है धान है जोव है इत्यादी और इस प्रकार जो है इस अनाज से हमारी भूख मिटाई जाती है और धर्तिमा जो धर्तिमा के गोद में यह अनाज जो है उप जाई जाती है हवा कभी हीथ हो जिसमें हम ऐसा करना चाहिए हमें औरों कभी भलाई करना चाहिए हमें पेर से ही कुछ सिखना चाहिए है ना आगे देखते हैं पथीकों की जलती दुपहर में पेर सदा देते हैं च्छाया खुस्बू भरे फूल देते हैं हमको नौप फूलों की माला पथीकों की जलती दुपहर में अधर गर्मी के दुपहर में पथीक जब चलते चलते ठक जाते हैं पथीक मतलब राहीगर चलते चलते ठक जाते हैं तो वो क्या करते हैं पेड के पास में आराम करते हैं या सुस्ताते हैं पेड जो है उसको छाया देती है अच्छी हवा भी देती है यहाँ पर देखें पेड है और एक बेक्ती जो है आराम कर रहा है खुस्बू भरे फूल देते हैं सबको नौ फूलों की माला और खुस्बू भरा फूल जो है उसे हमें नए फूलों यहां फूलों की माला जो है यहां पर फल होना चाहिए फलों की नए फल देते हैं और साथ में अच्छी फूल भी देते हैं फूल तो हम लोगों को सब पसंद है न बहुत सारे फूल जो है बहुत लोग जो है पूजा में उप्योग करते है तो पेर जो है हमें बहुत कुछ देता है जैसे कि छाया दिया फूल दिया फल दिया और लकडी भी इंधन के लिए लकड़ी तो पेड के बहुत ही उपयोग भी है त्यागी तरू के जीवन से हम भी तो कुछ जीना सीखे त्यागी तरू, तरू मतलब पेड पेड के, पेडों की त्यागी इसलिए कहा गया है कि पेड जो है, दुसरों के लिए छाया देते हैं, फल देते हैं, वो दुसरों के लिए जीते हैं पेड अपना फल स्वें नहीं खाते पेड जो है, दुसरों को छाया देते हैं पर कभी हमें पेड के माधियम से त्याग करने की भावना को उत्पन करते हैं कहते हैं कि हम भी तो कुछ जीना सीखे हमें भी पेरों की भांती कुछ जीना सीखना चाहिए जो अनपढ है उसे पढ़ाए जो चूप है उसको वानी दे जो पिछरा है उसे बढ़ाए प्यासी मिटके को पानी दे यहाँ पर कभी कहते हैं कि जो अनपण है उसको पढ़ाना है उनको शिक्षित करना है और जो चूप है उसको वानी दे चूप है कहने का मतलब जो अनपण है गवार है उसको वो बोलने नहीं जानते हैं उसको शिक्षित करके उसके वानी देना उसको बोलने के लिए सिखाना ह जो पिछड़ा है उसे बढ़ाए प्यासी मिठी को पानी दे और जो पिछडे रोग है उसको रोत्साहन की द्वारा आगे बढ़ाना है उसके डर को भै को मिटाना है और हमारी धर्तिमा की मिटी जो है प्यासी है उसे पानी देना है उसे उपजाव बनाना है हम मेहनत की दीप जला करना सिखे हमें मेहनत का दीप जला करके दीप पतलब रोशनी दिया जला करके नया उजला सिखना है सिख्षित से सिख्षित की ओर जाना है गोपाल कृष्ण कॉल जो है हमें अपने कवीता हम कुछ सिखें के माध्यम से बहुत कुछ बतला रहे हैं कहने का ताप्रिया है कि हमें अपना जीवन परुपकार में लगाना है और लोगों को सिख्षित करके उसको आगे बढ़ाना है अब यहाँ पर देखिए कि आपके पुछतक में बहुत सारा कठिन सब्द है सभी कठिन सब्दों को अपनी कोपी में टू टाम लिखेंगे और याद करेंगे कवीता को भी लिखना है आप कुछ कोश्चन से उसको आप बना लिजिएगा जैसे कि देश हमें क्या देता है हमें नया जीवन कौन देता है दुपहर में छाया कौन देता है तरुओं की त्यागी क्यों कहा गया है देश की सेवा करने के लिए कभी ने क्या सुझाओ दिये है यहाँ पर पंतियां पूरी के लिए उत्तर लिखें हम किस प्रका सूरच हवा धर्ती पेड आदी का लाव उठाते है पेड हमारी रक्षा कैसे करते है देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें क्या करना चाहिए औरों का हीत हो कंति में क्या आशाई है हम नया उजाला किस प्रकार कर सकते है आप लोग पहले इस प्रशनों का उत्तर को भूरियेगा और अपनी हिंदी कोपी में लिखियेगा